नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं news one 11। बिहार बंद का आह्वान किया गया था जाप और माले के द्वारा और इस वक्त हम राजधानी पटना के डाक बंगले चौराहे पर हैं। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि सुरक्षा के यहाँ पर भारी इंतजामात किए गए हैं। हालांकि इस बीच जो जाप के कार्यकर्ता हैं वो यहाँ पर बंद करके बैठे हुए हैं सड़क को, गाड़ियों के लिए आवाजाही पूरी तरीके से रोक दी गई है। वहीं अगर चारों तरफ दिखाएं आपको तो प्रशासन की यहाँ पर भारी सुरक्षा व्यवस्था की गई है ताकि किसी प्रकार की कोई अनहोनी ना हो या इस तरीके से जो लगातार स्थितियां बदलती रही हैं NRC और CAA को लेकर वो ना हो, क्योंकि लगातार उग्र प्रदर्शन होते रहे हैं, लगातार स्थितियां बदलती रही हैं, चाहे वो बात देश की राजधानी दिल्ली की कर ले या फिर बिहार की राजधानी पटना की कर ले। कई बार लाठीचार्ज हुए, कई बार छात्रों ने बवाल काटा, कई बार राजनीतिक दलों के कार्यकर्ताओं ने सड़क जाम किया, लेकिन आज बिहार बंद का आह्वान किया गया था जाप और इसके अलावा माले के तहत जाप के कार्यकर्ता सड़कों पर हैं, वो पूरी तरीके से डाक बंगले चौराहे को जाम कर दिया है। यहाँ पर सुरक्षा गए आपको आइए दिखाते हैं, उधर जाप की महिला कार्यकर्ता भी सड़कों पर हैं और वो भी जाम को मतलब बंद को पूरी तरीके से सफल बनाने में लगी हुई हैं। देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो महिलाएं हैं उनसे आइए ज़रा बात करने की कोशिश करते हैं कि उनकी क्या कुछ मांगे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो महिलाएं हैं वो भी जाम में यहाँ पर लगी हुई हैं। क्या कुछ कहेंगे, किस तरीके के हैं, क्या क्या मांगे हैं?
जो विश्वविद्यालयों में छात्रों को बुरी तरह जो हॉस्टल में घुस के पीटा जा रहा है, एमयू में छात्रों पर जो हमला हुआ, पटना विश्वविद्यालय के छात्रों को जो बुरी तरह पीटा गया, और एक बिल ला के हिंदू मुस्लिम एकता को जो तोड़ने की कोशिश की जा रही है, उसके खिलाफ हम लोग आज संपूर्ण बिहार की घोषणा किए, बंद की घोषणा किए थे। आज उसी के तहत हम लोग सड़कों पर उतर के अपनी मांग को मांग कर रहे हैं। और बिहार सरकार से मांग है कि बेटियों की सुरक्षा में सरकार कहाँ गई है। एक तरफ वो हरियाली और बेटियों के बचाव के लिए अभियान चलाते हैं और रोज़ बिहार में बेटियों के बलात्कार हो रहे हैं, उनके बिहार सरकार प्रशासन कहाँ है। लगभग 3-4 मुद्दे को लेकर आज बिहार बंद की घोषणा किए थे, इसलिए अपनी मांग को लेकर सड़कों पर बैठे हुए हैं। सरकार आए या तो हम लोग को गिरफ्तारी करे या हम लोग की मांग को पूरा करे।
मतलब मांग जब तक नहीं मानी जाएगी तब तक चलता रहेगा, इस तरीके से
हम लोग बैठे हैं, हाँ, चरणबद्ध तरीके से आंदोलन चलता रहेगा।
चलता रहेगा। और कल जिस तरीके से फारबिसगंज में आपके जो नेता हैं पप्पू यादव लगातार गरजे और भारी संख्या में वहां पर समर्थकों के उनके साथ जुटे थे और वो तस्वीर देखकर शायद लोग डरे हुए।
चलो, परसों उनको नजरबंद किया। आज लाखों सड़कों पर है पप्पू, आज लाखों पप्पू सड़कों पर है। बिहार के हर जिले में, लगभग हर जिले में लगभग 1000 से ऊपर युवा पप्पू बनके सड़कों पर हैं। कितने पप्पू को गिरफ्तार करेगी सरकार नजर?
आप भी पप्पू हैं, आप भी पप्पू हैं, कितने सब कोई है?
हाँ हाँ, हम एक पप्पू के रूप में है, एक पप्पू।
बिहार के
है। पप्पू कौन काम है? पप्पू एक नहीं है। अगर देखा जाए तो हर क्षेत्र में, हर बिहार में, हर कोने कोने में एक पप्पू जन्म लिया है और लेंगे ही। कितने पप्पू को जन्म हथकड़ी लगाएंगे, लगा सकते हैं। अगर हथकड़ी भी कम पड़ जाएगी ताकत सरकार को कि हथकड़ी लगाने के लिए पप्पू यादव जी को।
तो देखिए, सभी मुद्दे एक मुद्दा नहीं है, जिस तरीके से बता रहे हैं ये लोग कि मुद्दे कई हैं, बेटियों के बचाने के भी मुद्दे हैं, मुद्दे CAA और NRC भी है मुद्दा, इसके अलावा जो भी मुद्दा कह लीजिए, कहना यही है कि बहुत सारे मुद्दे को लेकर जाम किया गया है, चाहे वो सुरक्षा का मामला हो या फिर बेटियों की बचाने का मामला हो या फिर जिस तरीके से बिगड़ती हुई व्यवस्थाओं का मामला हो, सभी मामलों को लेकर वो इस समय सड़क जाम पर करके बैठे हुए हैं।
News One 11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।